आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए नामांकन पत्रों की जाँच आज 28 मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर कई जिलों में अधिकारियों की बैठक। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की एक एक और सूची जारी की है। और Azlan Shah cup hockey tournament के तीसरे लीग मैच में आज भारत का मुकाबला मलेशिया से। अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए नामांकन भरने का काम कल समाप्त हो गया। नामांकन पत्रों की आज जाँच की जाएगी और 28 मार्च तक नामांकन वापस लिए जा सकेंगे। इस चरण में 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के इक्यानवे लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में 11 अप्रैल को मतदान होगा। आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार, तेलंगाना और उत्तराखंड के सभी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र पहले चरण में शामिल हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने बताया है कि प्रदेश में लोकसभा चुनाव के लिए ईवीएम और वीवीपैट का पहला रैंडमाइजेशन केंद्रीय चुनाव आयोग के सॉफ्टवेयर ईवीएम मैनेजमेंट सिस्टम से 28 मार्च से 30 अप्रैल तक किया जाएगा। श्री कांताराव ने बताया कि सभी जिलों में एफएलसी का काम पूरा हो चुका है। राज्य में पैंसठ हजार दो सौ तिरासी मतदान केंद्र हैं। चुनाव में एक लाख दो हजार बयासी बैलेट यूनिट, बयासी हजार पांच सौ एक कंट्रोल यूनिट और चौरासी हजार तीन सौ ग्यारह वीवीपैट इस्तेमाल किए जाएँगे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने कहा है कि लोकसभा चुनाव को लेकर सबसे ज्यादा दो सौ उनसठ शिकायतें सागर जिले से मिली हैं। अब तक मिले कुल एक हजार तीन सौ चौबीस शिकायतों में से नौ सौ बीस शिकायतों का निराकरण किया जा चुका है। श्री कांताराव ने बताया कि चुनाव संबंधी शिकायतों के त्वरित और प्रभावी निराकरण के लिए सी विजिल ऐप बनाया गया है। सी विजिल ऐप से अब तक प्रदेश में कुल एक हजार तीन सौ चौबीस शिकायतें मिली हैं। ऐप के माध्यम से कोई भी व्यक्ति आदर्श आचरण संहिता के उल्लंघन की किसी भी घटना का फोटो या वीडियो तैयार कर अपनी शिकायत के साथ भेज सकता है। प्राप्त शिकायत की त्वरित गति से जाँच कर उसका निराकरण और कार्रवाई की जाएगी। प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारियाँ जोरों पर हैं। खंडवा में चुनाव की तैयारियों को लेकर आज बैठक आयोजित की गई है। वहीं खंडवा जिले के खालवा क्षेत्र के आदिवासी कलाकारों ने कल मतदाता जागरूकता अभियान के तहत खंडवा के नगर निगम चौराहे पर आकर्षक आदिवासी लोक नृत्य प्रस्तुत किया।
स्वीप प्रभारी नीरज पाराशर ने बताया है कि इन कलाकारों ने नृत्य के माध्यम से उपस्थित नागरिकों से लोकसभा निर्वाचन के लिए मतदान करने की अपील की। उमरिया जिले में स्थानीय शासकीय महाविद्यालय के सभागार में चुनाव तैयारियों को लेकर बैठक होगी। उमरिया जिले में मतदाताओं को मतदान के लिए प्रेरित करने के लिए कलेक्टर ने कल हस्ताक्षर अभियान का शुभारंभ किया। बैतूल, शिवपुरी, दमोह सहित अन्य जिलों में भी चुनाव की तैयारियों को लेकर बैठकें होंगी। शहडोल संसदीय क्षेत्र में उनतीस अप्रैल को लोकसभा निर्वाचन के लिए मतदान होना है। इस दौरान शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। पेश है हमारे शहडोल संवाददाता अरविंद पांडे की एक रिपोर्ट।
दूसरे जिलों की सीमा से लगे 16 स्थानों पर जाँच चौकी बनाई गई है। सीसीटीवी कैमरों के द्वारा कड़ी चौकसी की जा रही है। सीमा से होकर आने जाने वाले वाहनों की तलाशी ली जा रही है। अंतर्राज्यीय सीमा से लगे छह स्थानों पर आईपीटीवी के माध्यम से लाइव निगरानी हो रही है। जिले के सीधी और जैतपुर इलाके नक्सल प्रभावित राज्य छत्तीसगढ़ की सीमा से लगे हुए हैं। भयमुक्त और शांतिपूर्ण निर्वाचन के लिए पुलिस अधिकारियों की टीम गठित कर सुरक्षा व्यवस्था की निगरानी हो रही है। चुनाव से संबंधित किसी भी तरह की शिकायत को दूर करने के लिए अड़तीस चलित टीमों का गठन किया गया है। एएसटी उड़नदस्ता की 27 और एफएसटी फ्लाइंग स्क्वाड की 11 टीमें काम कर रही हैं। शहडोल पुलिस अधीक्षक कुमार सौरभ ने बताया कि संवेदनशील इलाकों पर खास नजर रखी जा रही है। शहडोल से मैं अरविंद पांडे।
कांग्रेस पार्टी ने घोषणा की है कि अगर वो सत्ता में आती है तो गरीब तबके के 20 प्रतिशत परिवारों को बहत्तर हजार रुपये सालाना न्यूनतम भुगतान किया जाएगा। कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक के बाद कल नई दिल्ली में पत्रकारों से बातचीत में पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि इस योजना से पांच करोड़ परिवारों को सीधा लाभ पहुंचेगा। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी ने इस योजना के बारे में कई अर्थशास्त्रियों से सलाह मशविरा किया है और इसके आर्थिक पहलू का अध्ययन कर लिया गया है। वहीं इस घोषणा को भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली ने छलावा करार दिया है। श्री जेटली ने कल नई दिल्ली में पत्रकारों से चर्चा में आरोप लगाया कि गरीबों के नाम पर राजनीति करने का कांग्रेस का पुराना इतिहास रहा है। कांग्रेस ने गरीबी हटाने के नाम पर देश की गरीब जनता के साथ हमेशा धोखा किया है। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा के लिए कल चार उम्मीदवारों की सूची जारी की है। पार्टी ने अश्वत्थ नारायण को कर्नाटक के बैंगलोर ग्रामीण और तेजस्वी सूर्य को बैंगलोर दक्षिण लोकसभा क्षेत्र से उम्मीदवार बनाया है। उत्तर प्रदेश में राजवीर सिंह वाल्मीकि हाथरस से और असम में नौगांव लोकसभा क्षेत्र से रूपक शर्मा को पार्टी ने उम्मीदवार बनाया है।
कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए पांच उम्मीदवारों की एक और सूची जारी की है। इस सूची में छत्तीसगढ़ और गोवा से दो दो और दमन द्वीप से एक उम्मीदवार की घोषणा की गई है। छत्तीसगढ़ में ज्योत्सना महंत को कोरबा से और प्रतिमा चंद्राकर को दुर्ग सीट से प्रत्याशी बनाया गया है। गिरीश चादानकर को उत्तरी गोवा और फ्रांसिस सरदिन्हा दक्षिण गोवा से तथा केतन पटेल को दमन दीव से मैदान में उतारा गया है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू आज मुंबई में इंदिरा गांधी विकास अनुसंधान संस्थान के सोलहवें दीक्षांत समारोह में शामिल होंगे। ये स्वायत्त उन्नत अनुसंधान संस्थान है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में रिजर्व बैंक ने अपनी स्वर्ण जयंती के अवसर पर की थी। संस्थान में विभिन्न क्षेत्रों के विकास संबंधी मुद्दों पर अनुसंधान किया जाता है। रिजर्व बैंक के गवर्नर इस संस्थान के चेयरमैन भी हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो एक अप्रैल को एमिसेट सहित उनतीस उपग्रहों का प्रक्षेपण करेगा। श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इन्हें सुबह साढ़े नौ बजे पीएसएलवी सी फोर्टी फाइव से छोड़ा जाएगा। भारत ने रडार नेटवर्क की निगरानी के लिए एमिसैट का विकास किया है। इसरो के अनुसार एमिसेट का वजन 436 किलोग्राम है। इसे करीब सात सौ तिरपन किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाएगा। इसके साथ लिथुआनिया, स्पेन, स्विट्जरलैंड और अमेरिका के उपग्रह भी छोड़े जाएंगे। उन्हें करीब 505 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाएगा। सभी उपग्रहों को कक्षा में स्थापित करने के बाद पीएसएलवी रॉकेट और ऊंचाई पर जाएगा, जिसे इसरो सहित विभिन्न संस्थान के प्रयोगों के लिए प्लेटफॉर्म के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। इस प्लेटफॉर्म पर भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान संस्थान और रेडियो एमेच्योर उपग्रह निगम के उपकरण भी लगे होंगे। Azlan Shah cup hockey tournament के तीसरे लीग मैच में आज भारत का सामना मलेशिया से होगा। मलेशिया के इपोह में ये मैच भारतीय समय के अनुसार शाम छह बजकर पांच मिनट से शुरू होगा। अन्य मैचों में जापान का सामना कनाडा से और पोलैंड का मुकाबला दक्षिण कोरिया से होगा। रविवार को भारत और दक्षिण कोरिया का मैच एक एक से ड्रॉ रहा था। एक जीत और एक ड्रॉ के बाद भारत के चार अंक हैं। छह टीमों में वो तीसरे स्थान पर है। सबसे अधिक अंक के साथ मलेशिया शीर्ष पर है। आईपीएल क्रिकेट में आज दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स से होगा। मैच दिल्ली में रात आठ बजे से शुरू होगा। वहीं कल रात जयपुर में खेले गए मैच में किंग्स इलेवन पंजाब ने राजस्थान रॉयल्स को चौदह रनों से हरा दिया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रायसेन जिले की गैरतगंज तहसील के ग्राम भानपुरगंज मिनी करीला मंदिर में रंगपंचमी पर कल मेले का आयोजन किया गया। बैतूल कलेक्टर तरुण कुमार पिथौड़े ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए कल होशंगाबाद मार्ग पर स्थित धार चेक पोस्ट का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने यहां तैनात निगरानी दल के सदस्यों से चर्चा की और उनके कामों की जानकारी ली। और सिवनी में कल सोमवार को कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में मीडिया कार्यशाला का आयोजन किया गया।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए नामांकन पत्रों की जांच आज 28 मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर कई जिलों में अधिकारियों की बैठक। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की एक एक और सूची जारी की है। और Azlan Shah cup hockey tournament के तीसरे लीग मैच में आज भारत का मुकाबला मलेशिया से। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।